है आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा सुंदर सा एजी से बनाएंगे बहुत ही इजी डिजाइन है इस डिजाइन को आप लेडिज के गरल्स के बेवी के किसी भी प्रोजेक्ट में आप डाल सकते हैं लेडिज जैंट सेंड बेवी के किसी भी प्रोजेक्ट में डाल ये बहुत ही प्यारा सा सुंदर साइज स्वेटर गा डिजाइन बनके आएगा इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे यह 4 प्लाइ वाली नॉर्मल वर्धमान वाली वूल ली है और 10 नंबर की मैंने स्लाइ लिए दस नमबर किसलाई है अगर आप इसको इस फोर प्लाई वाली वूल में बुलना चाहते हैं तो आप यहाँ पे दस नमबर किसलाई यूज किजिएगा और आप इसको बुनना चाहते हैं तीन तार वाली थ्रिपल आई वूल में जिसमें तीन तार होते हैं तो आप वहाँ पे नो नमबर की सलाई यूज कीजिएगा अगर आप डिजाइन को बुनने में इंट्रेस्टिड हैं तो प्लेज आप वीडियो को एंड तक देखेगा और डिजाइन पसंद आए मेरा बताने का तरीका पसंद आए तो प्लेज वीडियो को लाइक और सेर कीजिएगा चैनल पे आप नई हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा तो इस डिजाइन को बनाने के लिए मैंने यहां पे आठ के मल्टिपल फंदे लिए हैं जैसे पहले आठ फंदे गिनिएगा फिर से आठ फिर से आठ लास्ट में आपके पांच फंदे एक्स्ट्रा होने चही यह तो design अच्छे से adjust हो जाएगा right side से बनना शुरू होगा और 12 सलाईयों में design बनके complete हो जाएगा 6 सलाईयों का design है फिर design को change करेंगे तो फिर से 6 सलाई बनाएंगे total 12 सलाईयों में यह design हमारा cover हो जाएगा तो चलिए इसको बनना शुरू करें right side design की first एक दो थे दागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे एक दो दागा पिछे करेंगे फिर से एक फंदा सीधा फिर दागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे अब देखिए एच टीच को छोड़के इन ही आठ फंद को फिर से रपीट करेंगे तीन सीधे, दो उल्टे, एक सीधा, दो उल्टे तो फिर से ऐसे ही करेंगे तीन फंदे सीधे, दो, तीन धागा अपनी तरफ फिर से दो फंदे उल्टे, एक, दो धागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ करेंगे दो फंदे उल्टे एक दो धागा पीछे आप देखिए यहां से यहां तक दूसरा रिपीट कम्पलिट हुआ तीन सीधे दो उल्टे एक सीधा दो उल्टे लास्ट में आपके पास चार फंदे बचेंगे तो इन तीन फंदों को आप सीधा बनाएए एक दो तीन अब ये एच्टिच है इसको भी सीधा ही बना लेगे डिजाइन की फर्स्ट रो बनके कम्पिलिट हुई अब आज ये उल्टी तरफ सेकंड रो दूसरी सलाई तो एच् एक दो तीन तीन फंदे उल्टे बने अब जो ये आगे के पांच फंदे हैं इनको देखिए दागा पीछे करेंगे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा दागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंद सीधा तो देखिए एजटीज को छोड़के इनहीं आठ फंद को फिर से रिपीट करेंगे तीन फंदे उल्टे और जो आगे के पाँच फंदे हैं एक सीधा एक उल्टा एक सीधा फिर से धागा अपनी तरफ करेंगे तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, दागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे, एक सीधा, धागा अपनी तरफ, एक उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, तो देखें, यहां से यहां तक दूसरा रिपीट तीन फंदे उल्टे बनाएंगे आगे के पांच फंदे उनको एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक उल्टा एक सीधा आठ फंदे टोटल बन गए लास्ट में आपके पास चार फंदे हैं तो चारों फंदों को उल्टा ही बुन लेजिए तो डिजैन की दो सलाईया बन के कम्प मार लेंगे तीन फंदे सीधे एक दो तीन दागा अपनी तरफ करेंगे फिर दो फंदे उल्टे एक दो दागा पिछे करेंगे एक फंदा सीधा दागा अपनी तरफ करेंगे फिर से दो फंदे उल्टे एक दो दागा पिछे अब देखे एच टीच फंदे को छोड़के इनी ही फंदो को फिर से रिपीट करेंगे बिल्कुल पहली सलाई फर्स्ट रोकीत रही बनाएंगे तीन फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, दो फंदे फिर से उल्टे दागा पीछे लास्ट में आपके पास चार फंदे होंगे चार फंदों को सीधा ही बना लीजिए एक दो तीन चार तो राइट साइड डिजैन की तीन सलाईया बनके कम्पलिट हुई अब आज ये रोंग साइड चोथी सलाई रोंग साइड एच टिस फंदे को उतार लेंगे अब देखिए तीन फंदे उल्टे बनाएंगे एक दो तेन दागा पीछे करेंगे अब जो ये पांच फंदे हैं इनको एक सीधा दागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा दागा पीछे एक फंदा सीधा सेम जैसे हमने सेगेंड रो बुने थी ऐसे ही बुने गया स्टिच फंदे को छोड़के तीन फंदे उल्टे फिर आगे के पांच फंदे एक सीधा एक सीधा एक सीधा धागा अपनी तरफ पांच फंदे उल्टे एक दो तेन धागा पीछे फिर से एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा तो देखिए यहां से लेके यहां तक दूसरा repeat complete हुआ तीन उल्टे एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक सीधा लाश्ट में आपके पास चार फंदे हैं तो चार फंदे उल्टे बुन लेजिए देखिए के चार स्लाइया बनके complete हुई अब आज ही सीधी तरफ 5 सिधी तरफ 5 सिधी तरफ 5 सिधी चुतारेंगे अब पूरी स्लाइय को ऐसे धागा पिछे करते हुए सीधा सीधा बुन लेगे पांचमी स्लाई में कोई डिजाइन ही डलेगा बिलकुल सीधा सीधा बनाते विए पूरी रोग कम्प्लिट करेंगे बहुत इजी डिजाइन है इसको विगनर्स भी आसाने सी बुन लेंगे किसी प्रोजेक्ट में डालिए बहुत ही प्यारा सा सुन्दर साई डिजाइन बनके आएगा तो ये पांचमी स्लाई को पूरी को सिधा सिधा बनाके कम्प्लिट कर लिया अब आज ये छटी स्लाई उल्टी तरफ तो यहां पर पूरी स्लाई को ऐसे उल्टा उल्टा बनाएंगे इस तरह से पूरी रोग को उल्टा उल्टा बुन लेजिए तो अब सीधी तरफ साथवी स्लाई अब देखें यहां पर डिजाइन को चेंज करेंगे जो डिजाइन ये सीधे फंदों में है ये इन उल्टे फंदों में आ जाएगा जो उल्टे फंदों वाला डिजाइन ही ये सीधे फंदों में आ जाएगा तो चलिए इसको बनाएंगे ध्यान दिजिएगा इंपोर्टेंट स्लाई है डिजाइन चेंज होगा स्टार्टिंग से ही डिजाइंड लेगा तो दो फंदे उल्टे एक, दो, धागा पीछे फिर एक फंदा सीधा फिर धागा अपनी तरफ फिर से दो फंदे उल्टे एक, दो, धागा पीछे अब फिर से तीन फंदे सीधे एक, दो, तेन तो देखिए इने ही आठ फंदों को फिर से रिपीट करेंगे शेम ऐसे ही बनाएंगे धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे एक, दो धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे धागा पीछे फिर से तीन फंदे सीधे एक, दो, तेन तो दो डिजाइन हमारे यहाँ पर कम्पलेट हुए अब देखिए धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे लास्ट में आपके पास पास पंदे होंगे तो दो फंदे उल्टे धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे इस तरह से अब यह डिजाइन की जंगे चेंज होगी जो सीधे फंदों पे था वो डिजाइन यहाँ पर उल्टा बन गया उल्टे फंदों के उपर सीधा डिजाइन बनना शुरू हो गया अब डिजाइन की है आठमी सलाई आठमी सलाई को ध्यान दीजिएगा अब देखे ध्यान दीजिएगा एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा तो ये पांच फंदे हमने इस तरह से बुने एक सीधा एक उल्टा एक सीधा एक सीधा धागा अपनी तरफ तीन फंदे उल्टे दो, तेन, तो ये टोटल आठ फंदे हैं, इन्हीं आठ फंदों को फिर से रिपीट करेंगे, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक पांच पंद हो बुन्दे के पाद धागा अपनी तरफ करेंगे तीन पंद उल्टे एक दो तेन इस तरह से दो डिजाइन हमारे कम्प्लिट हुए धागा पीछे करेंगे फिर से लास्ट में पांच पंद हैं इनको फिर ऐसे ही बनाएंगे एक सेधा धागा अपनी तरफ एक धागा पीछे एक फंद सीधा धागा अपनी तरफ एक फंद उल्टा धागा पीछे एक फंद सीधा तो ये डिजाइन की आठ स्लाइया बन गई अबाजी है सीधी तरफ नो मिस लाई तो ध्यान दिजेगा किस तरह से बनाएंगे दो फंद उल्टे एक दो धागा पीछे कर फिर धागा पीछे तीन फंदे सीधे एक दो तीन तो देखिए स्टार्टिंग से लेके और यहां तक आठ फंदे हैं दो फंदे उल्टे एक सीधा दो उल्टे तीन सीधे इनहीं आठ फंदों को फिर से रिपीट करेंगे तो दो फंदे उल्टे धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे धागा पीछे फिर से तीन फंदे सीधे एक दो तीन तो यहां से लेके यहां तक दूसरा रिपीट कम्पलिट हुआ अब लास्ट में पास फंदे हैं तो इनको फिर ऐसे ही बनाएगा दो फंदे उल्टे दागा पीछे एक फंदा सीधा दागा अपनी तरफ दो फंदे उल्टे तो डिजैन की नो सलाईया बन के कंप्लेट हुई अब आज ये उल्टे तरफ दसमी सलाई तो रोंग साइड दसमी सलाई अब देखिए यहां से एक फंदा सीधा शरू से ही डिजैन शरू होगा दागा सीधा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पीछे फिर एक सीधा धागा अपनी तरफ फिर एक उल्टा धागा पीछे एक सीधा पांच फंदे इसी तरह से बनाए एक सीधा उल्टा सीधा धागा अपनी तरफ तेन फंद उल्टे तो आठ फंदों का डिजाइन है यही आठ फंदे फिर से रिपीट करेंगे इन ही आठ फंदों को फिर से रिपीट करेंगे धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल्टा धागा पीछे एक फंदा सीधा धागा अपनी तरफ एक फंदा उल् आप देखिए यहां से लेके और यहां तक आपका आठ फंदों का डिजाइन कम्प्लेट हुआ एक पंदा सीधा उल्टा सीधा पांच पंदे से बना के फिर तीन फंदे उल्टे बना लेंगे प्लास्ट में पाच फंदे हैं तो इनको एक सीधा धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पिछे एक सीधा धागा अपनी तरफ एक उल्टा धागा पिछे एक सीधा तो ये डिजैन की दस लाईया बनके कम्पलिट हुई अब आज ये सीधी तरफ ग्यार्वी सलाई ग्यारवी सलाई को पूरी को सिधा सिधा बनाएंगे ऐसे धागा पीछे करेंगे और पूरी सलाई को सिधा सिधा बना लेंगे बहुत ही easy design है इसको new vigners भी आसानी से बुन लेंगे इसको पूरी को सिधा सिधा बुन लेजिए तो ये ग्यारवी सलाई को सिधा सिधा बना के कम्पलेट कर लिया अब आज ये बारवी सलाई उल्टी दरफ पूरी सलाई को उल्टा उल्टा बना लेजिए इस तरह से पूरी रोगो उल्टा उल्टा बुनेगे बहुत ही आसान डिजाइन है जब भी आप इसको प्रोजेक्ट में डालें तो पहले आप थोड़े फंदों में डिजाइन डालके डिजाइन को बुन लेजिए फिर आप अपने प्रोजेक्ट में अपलाई कीजिएगा तो बहुत ही आसानी के साथ ये डिजाइन बन जाएगा तो ये पूरी स्लाई को बार्वी स्लाई को पूरी को उल्टा-उल्टा बना लेंगे किसी भी प्रोजेक्ट में आप डाल लीजिएगा स्टेटर में, कारडिगन में, जाखिट में, कैप में, टोप में, बेवी स्टेटर में, बलैंकेट में, किसी में डाली है, बहुत ही प्यारासा डिजाइन ये बनके आएगा, तो देखिए टोटल 12 सलाईयों का डिजाइन था, डिजाइन इस तरह बनके आया है, अब जब से लेकर बारा सलाई तक इनहीं को रिपीट करेंगे तो इस तरह से बहुत ही सुन्दर सा प्यारा सा ये डिजाइन बन जाएगा तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा बना के बड़े में दिखाती हूँ आपको फिर आप इसको अपलाई कीजिएगा अगर आपको मेरा डिजाइन पसंद आए बताने का तरीका पसंद आए वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक को शेर कीजिएगा चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बैल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियो जगे नोटिक्नेशन आपको सबसे पहले देखने को मिलते रहे और कमेंट सेक्शन में बताएगा कि आपको हुमरे डिजाइन कैसा लगा और मेरा बताने का तरीका आपको कैसा लगा थेंक्यू